नमस्कार दोस्तों, इस हफ्ते आपने देखा होगा Union Cabinet के द्वारा कई बड़े फैसले लिए गए थे। उसमें से एक बड़ा फैसला यह भी था कि कैबिनेट ने क्लियर कर दिया है कि जो Aadhaar और Voter ID लिंकिंग है उसको आगे बढ़ाया जाएगा। ये आप देख सकते हो, cabinet clears bill on electoral reforms allowing voluntary Aadhaar voter ID linking. तो इसके बारे में हम डिटेल से समझेंगे और इसको जानने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली इसके तहत क्या किया जा रहा है। मतलब कि जो Aadhaar नंबर है उसको आपके Voter ID के साथ लिंक किया जाएगा, तो उसमें क्या-क्या बदलाव हो जाएंगे, क्या सुविधा आएगी, अभी तक इसको लेकर क्या किया गया, पहले पास्ट में क्या इलेक्शन कमीशन ने ऐसा कदम लिया था, क्यों रोक दिया गया, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में आप काफी आसानी से जो एमसीक्यूज हैं वो अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है। अभी वेडनेसडे की बात है, आपने देखा होगा Union Cabinet ने कई सारे प्रपोजल्स रखे थे। तो यहां पर काफी लंबे समय से यह बोला जा रहा था, स्पेशली जो इलेक्शन कमीशन है उनके द्वारा रिक्वेस्ट किया जा रहा था लॉ मिनिस्ट्री से कि ये जो Aadhaar और Voter ID की लिंकिंग है उसको आप मंजूरी दे दीजिए। इससे सबसे बड़ा बदलाव ये होगा, आपने देखा होगा आपके परिवार में कई जगह एक पर्सन के कई सारे Voter ID बन जाते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई जानबूझ के करवाता है, लेकिन सपोज कोई पर्सन उत्तर प्रदेश में है, लखनऊ में है, उसके पास Voter ID होगा, अगर वो शिफ्ट होता है महाराष्ट्र में, मुंबई में या फिर बेंगलुरु जाता है, कहीं भी जाता है, तो वहां पर भी वो Voter ID बना लेता है। लेकिन आपके पास इतनी सुविधा नहीं होती कि पहले वाला Voter ID आप उसको शिफ्ट करा लो। तो इसकी वजह से क्या होता है, कई शहरों में दो, तीन, चार इस तरह के आपको Voter ID देखने को मिलते हैं। तो यहां पर क्या होगा कि एक पर्सन, अब Aadhaar नंबर तो आपको पता है वो यूनिक है, एक ही पर्सन का है, अगर उसको Voter ID के साथ लिंक कर दिया जाएगा एक पर्टिकुलर, तो बाकी के जितने Voter ID हैं उसको आप हटा सकते हैं। तो एक प्रकार से यहां पर यूनिफॉर्मिटी लाने की कोशिश की जाएगी और जो बोगस Voter ID हैं उसको यहां पर खत्म भी किया जा सकता है। इसके अलावा यह भी बताया जा रहा है कि यहां पर होता क्या है कि जब कोई पर्सन 18 वर्ष के ऊपर जा रहा है तो वो अपना Voter ID बनवाना चाहता है, लेकिन उसके लिए थोड़ी सुविधाएं कम हो जाती हैं। वर्ष में सिर्फ एक ही दिन ऐसा होता है, मतलब एक ही डेट दिया जाता है कि जब यहां पर आप अपना Voter ID के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये इसमें भी बदलाव किया जाएगा ताकि सारी चीजें आसान से हो सकें। अब इसके अलावा और भी कई चेंजेस की बात कही जा रही है, जैसे कि सबसे पहले तो आपको यह याद रखना है कि जो भी बदलाव किए जाएंगे, यहां पर जो अमेंडमेंट लाने की बात कही जा रही है Union Cabinet के द्वारा, वो किया जाएगा representations of the people act 1951। ये ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है। जो भी इलेक्शन से रिलेटेड चीजें आपको ज्यादातर देखने को मिलती हैं वो से, वो इसी एक्ट के माध्यम से आता है। तो इसी के अंदर बदलाव करने पड़ेंगे और बताया जा रहा है कि पार्लियामेंट जो अभी सेशन चल रहा है, विंटर सेशन, उसके अंदर ये बिल लाकर प्रपोजल डाला जाएगा और इसके अंदर चेंजेस किए जाएंगे। फिर यहां पर और क्या चेंजेस हैं मैं आपको बताता हूं। एक तो यह है कि जेंडर न्यूट्रल बनाने की बात कही जा रही है। जेंडर न्यूट्रल कैसे? जैसे कि सपोज मान लो कोई आर्मी मैन है, ठीक है, तो जो उसकी वाइफ है, she is entitled to be enrolled as a service voter. लेकिन आपको पता है कि अब क्या है, धीरे-धीरे जो वुमेन आर्मी ऑफिसर्स हैं वो भी यहां पर भर्ती हो रहे हैं, जा रही हैं, तो उनके जो हस्बैंड हैं उनको ये चीज अलाउ नहीं किया जाता, उनको एनरोलमेंट की सुविधा नहीं दी जाती। लेकिन अगर कोई आर्मी मैन है उसकी वाइफ को सुविधा दे दी जाती है। तो ये क्या है, वो जेंडर न्यूट्रल नहीं है। अब यहां पर उसको जेंडर न्यूट्रल बनाने की बात कही जा रही है ताकि उसी कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो दोनों हस्बैंड वाइफ हैं, जो आर्मी ऑफिसर हैं, उनको यहां पर सुविधा दी जा सके। तो ये भी चीज आपको ध्यान रखना है। और इसी की वजह से आप देख सकते हो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बोला है कि यहां पर जो टर्म है वाइफ का, इसको स्पाउस से रिप्लेस कर दिया जाए ताकि ऑटोमेटिकली जेंडर न्यूट्रल हो जाएगा, चाहे वो वुमेन आर्मी ऑफिसर हो या फिर मैन आर्मी ऑफिसर हो, उनके जो भी स्पाउस होंगे उनको यहां पर ये एनरोलमेंट की सुविधा दी जाएगी। फिर चौथा वाला जो अमेंडमेंट की बात कही जा रही है, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। देखिए, आपको पता होना चाहिए कि जब भी इलेक्शन आता है तो आपके एरिया में अगर किसी प्रीमाइस को लेना होता है इलेक्शन कमीशन को, मतलब सपोज मान लो कोई जगह है, फ्लैट है, आपका घर है, तो वहां पर पोलिंग स्टेशन बनाना है, अगर इलेक्शन कमीशन को लगता है ये सही जगह है तो वो आपका खाली किया जा सकता है घर को। यहां पर स्टोरेज ऑफ बैलेट बॉक्सेस हो गए, इस तरह की अगर चीजें करानी है, आपका कोई गोडाउन है तो वो इलेक्शन कमीशन ले सकता है और वो मान्य होगा। मतलब कि यहां पर सरकारी दस्तावेज के माध्यम से ऑर्डर जारी किया जाता है और वो आपको देना पड़ेगा। लेकिन वो अभी तक क्या है ना कि सिर्फ पोलिंग स्टेशन और बैलेट बॉक्सेस को स्टोर करने के लिए ही यहां पर आपके प्रीमाइस को खाली किया जा सकता है। अब यहां पर क्या कहा जा रहा है इलेक्शन कमीशन के द्वारा कि बाकी जो जितनी चीजें होती हैं, जैसे कि कोई पैरामिलिट्री फोर्सेस को रुकवाना है कहीं पर, इस तरह की बहुत सारी इलेक्शन से रिलेटेड जुड़ी जितनी भी चीजें हैं वो यहां पर अब इसके अंदर आ जाएंगी, ऐसा भी बताया गया है। लेकिन ये सारी चीजें जो भी मैंने आपको बताया, एक तो ये जो बात कही जा रही है Aadhaar को लिंक करने की Voter ID से, ये अभी के लिए कहा जा रहा है वॉलंटरी बेसिस पर होगा। अब मुझे थोड़ा सा इसी को लेकर डाउट है कि अगर ये वॉलंटरी बेसिस पर होगा तो किस तरह से ये सही प्रकार से इंप्लीमेंट हो पाएगा, क्योंकि अगर आपको यहां पर जो बोगस Voter ID है या फिर एक पर्सन के कई मल्टीपल आईडी हैं उसको हटाना है, तो I think यहां पर इसको शायद कंपलसरी करना चाहिए। हाँ, ये बात सही है कि यहाँ पर कई लोगों को जो डेटा का थेफ्ट है, वो सारी चीजें, डेटा प्रोटेक्शन है, उसका भी ख्याल रखना होगा सरकार को। एंड I think आपने देखा होगा, मैंने एक वीडियो भी बनाया था डेटा प्रोटेक्शन से रिलेटेड, उसको भी सरकार लेकर आने वाली है ताकि जो भी आप डेटा शेयर कर रहे हो वो आपका प्रोटेक्टेड हो। तो उन दोनों को अगर आप मिक्स कर दो तो सरकार को कहीं ना कहीं आगे बढ़ना चाहिए इसको लेकर, ताकि ये जो भी प्रॉब्लम्स चल रहे हैं हमारे इलेक्टोरल सिस्टम है उसमें बदलाव किया जाए। अब देखिए यहां पर जो मैंने आपको बताया था ना रिप्रेजेंटेशंस ऑफ पीपल एक्ट 1951, अब उसके कई सारे सेक्शंस हैं, उसके अंदर कहां-कहां बदलाव किया जाएगा। एक मैंने आपको बोला था कि अभी तक क्या होता है, फर्स्ट जनवरी को अलाउ किया जाता है कि आप अपना Voter ID के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब सरकार हो सकता है कि शायद चार डेट लेकर आए, फर्स्ट जनवरी, फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट जुलाई और फर्स्ट अक्टूबर, मतलब हर तीन तीन महीने पर आपके पास मौका होगा कि आप Voter ID के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए section 14 B of representation of people act के अंदर बदलाव होगा। दूसरा जो मैंने अभी आपको जेंडर न्यूट्रल रजिस्ट्रेशन के लिए बताया, वहां पर सेक्शन 26 जो है वो आपका चेंजेस किया जाएगा। इसके अलावा जो प्रीमाइसेस खाली करने की बात है, यहाँ पर सेक्शन 160 में बदलाव किया जाएगा। लेकिन क्वेश्चन ये आता है कि क्या अभी तक इस तरह के एफर्ट्स नहीं किए गए? बिल्कुल किए गए थे, मैं आपको बताता हूं। इलेक्शन कमीशन ने 2015 में ये जो लिंकिंग है वोटर आईडी और आधार का, आधार नंबर का, इसको स्टार्ट कर दिया था। और ये बेसिकली लाया गया था as part of national electoral roll purification and authentication programme. ये प्रोग्राम लाया गया था ताकि इन दोनों को लिंक किया जाए। और मैं बता दूं करीब 32 करोड़ आधार नंबर को ऑलरेडी यहां पर लिंक किया जा चुका था, लेकिन फाइनली यहां पर इलेक्शन कमीशन को इसको रोकना पड़ा इस प्रोग्राम को। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ गया था, आपको पता है, आधार से रिलेटेड। सर, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि अगर सरकार कोई डेटा कलेक्ट करती है फिर जो भी कुछ करती है, उसके लिए सरकार को आधार एक्ट के अंदर चेंजेस करना होगा, अमेंडमेंट करना होगा। और इसी की वजह से यहां पर इलेक्शन कमीशन लगातार लॉ मिनिस्ट्री से परमिशन ले रहा है, उनको बोल रहा है कि आप अगर इसको लिंक करवाना चाहते हैं तो इसके अंदर चेंजेस करिए, जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है, और ये सारी चीजों में चेंजेस करेंगे तभी हो पाएगा। और इसीलिए अब यहां पर जो लॉ मिनिस्ट्री है वो इसको लेकर एग्री हो गई थी। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं 2020 में जब रविशंकर प्रसाद लॉ मिनिस्टर थे, उनके द्वारा इसको स्टार्ट कर दिया गया था, इस पूरे प्रोग्राम को इंप्लीमेंट करने के लिए स्टार्ट कर दिया गया था। और इसी साल अगस्त के महीने में जब किरण रिजिजू ने पार्लियामेंट के अंदर इंफॉर्म किया कि सरकार इसको लेकर, इस प्रपोजल को लेकर काम कर रही है। और आप देख भी सकते हैं कि यहां पर बताया गया है कि after consulting various stake holder, और आपको पता होगा कई सारे लॉ कमीशन होते हैं, तो यहां पर two forty fourth law commission, two fifty fifth law commission की जो रिपोर्ट आई थी उसके अंदर बहुत सारे चेंजेस बताए गए थे। जैसे एक तो वोटर आईडी लिंकिंग का जो मैंने आपको बताया, दूसरा जो डिस्क्वालिफिकेशन होता है यहां पर चार्जेस फ्रेम होने के बाद, इसके अलावा इलेक्शन फाइनेंस से रिलेटेड ओपिनियन पोल हो गया, जो पेड न्यूज होते हैं उसको बैन करने की बात है। ये सारी चीजों को लेकर जो इलेक्शन रिफॉर्म है वो सरकार बदलाव करेगी through representations of people act के अंदर चेंज करके। तो आई होप कि अब आपको एक फ्रेमवर्क, सब कुछ ऊपर से ढांचा समझ में आ गया होगा कि सरकार इस पार्लियामेंट सेशन के अंदर एक बिल लाने वाली है जिसके तहत इन सभी चीजों के अंदर बदलाव किया जाएगा और उसमें सबसे बड़ी चीज है कि वोटर आईडी और आधार को लिंक किया जाएगा। जाने से पहले अब आपके मन में कई लोगों के क्वेश्चन आ सकता है कि क्या आपका आधार और वोटर आईडी यहां पर लिंक्ड है कि नहीं है। तो मैं आपको बता दूं, इस पर्टिकुलर पोर्टल पर आप जा सकते हो, गवर्नमेंट की वेबसाइट है, यहां से आप इसको चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको रजिस्टर कराना है तो आप एसएमएस के माध्यम से भी लिंक कर सकते हैं, जैसे कि आपको एसएमएस करना होगा इस नंबर पर और ये फॉर्मेट में करना होगा, ये आप देख पाओगे यहां पर। तो आई होप कि इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए related to representations of people act 1951, दो स्टेटमेंट हैं इससे रिलेटेड, ध्यान से पढ़िए, बताइए कौन सा करेक्ट है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.